इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं Infosys Stock के बारे में Overall एक sharp downtrend के बाद आज के trading session में हमने देखा कि इस stock में एक strong uptrend देखने को मिला है लेकिन personally view अभी भी इस stock में bullish नहीं है fresh buying अगर short term में इस stock में करना चाहते हैं तो 1550 के उपर के closing के लिए surely wait करना चाहिए Overall इस stock में हमने देखा कि continuous 1900 के price से ये strong downtrend में था और इस stock ने लगभग 1480 के levels को भी touch करा जिस परकार से किसी भी stock में sharp downtrend के बाद एक pullback expected होता ही है आप Nifty में भी देखा कि 1500 700 के low बनाने के बाद एक pullback 16400 तक का था जिसका impact IT stock पर भी दिखा विपरो जैसे stock में 4% की तेजी दिखी और infosys 1520 के price पे trade कर रहा है ये price 1550, 1555 तक के levels को दिख सकता है उसके बाद अगेन जो personal view है वो 1300 तक के 1350 तक के levels infosys में दिख सकते है अगर already आप invested है आपका horizon more than 2 year के लिए है तब ही hold रखे short term में 1550 के आजपास के price पे profit बुक करना चाहिए उसके बाद अगेन इस stock में immediate जो short term level होगा वो 1450 तक का दिख सकता है तो इस pullback में short से medium term horizon करने की गलती नहीं करें दूसरा stock है about India जिसमें final dividend final 145 और special 130 यानि 275 पर share का dividend मिला है और personally view about India में भी bullish है जहां इसमें 17,500 का price चल रहा है easily इस stock में 18,000-18,200 तक के levels दिख सकते हैं और बात रही stop loss की तो stop loss का जो इस stock में रखना है 17,200 के नीचे के stop loss को surely follow करे risk reward बहुत favorable about India में भी दिखता है